बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
Mmm, tasty.
जी हाँ, ये टेस्टी Oranges ना सिर्फ खाने में टेस्टी होते हैं, बल्कि अगर हम इसे अप्लाई करते हैं अपनी स्किन पे, अपने बालों पे, तो ये उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि आपने Orange पाउडर कैसे बनाना है, इसे आपने अपनी ब्यूटी प्रोडक्ट्स में कैसे यूज़ करना है, इसे आप अपने खानों में इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं, इसका पाउडर बनाने के लिए आपको किन किन एहतियातों की ज़रूरत होगी, इसके पाउडर को आप कैसे और कितने लंबे अरसे के लिए महफूज कर सकते हैं, इस पाउडर को हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके फ़ायदे क्या हैं। तो इन तमाम सवालों के जवाब हासिल करने के लिए आपने वीडियो के एंड तक मेरे साथ रहना है। तो चलिए अपना टाइम वेस्ट किए बगैर अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Mmm, tasty.
तो जो किन्नू हमने जूस निकालने के लिए इस्तेमाल किए उसका छिलका हमने फेंका नहीं बल्कि कलेक्ट कर लिया। अब इसे हमने धूप में रखना है। कुछ लोग इसे छाँव में भी सुखाते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन अगर आप इसे धूप में भी रखते हैं तो भी इसकी क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इन छिलकों को रखे हुए एक दिन हो चुका है, तो एक दिन में ही इनकी स्किन सुकड़ना शुरू हो जाएगी, लेकिन एक दिन में ये ड्राई नहीं होते हैं। मैं इनको यहाँ पे ट्रे में ड्राई कर रही हूँ। कोशिश करें किसी चारपाई पे अगर मलमल का कपड़ा बिछा के अगर आप इनको ड्राई करते हैं तो ये जल्दी ड्राई हो जाएंगे, क्योंकि इनके ऊपर नीचे अच्छी तरह से हवा लगेगी। अच्छा, ये जो छिलके मैंने अलग किए हैं, मुझे यहाँ पे लग रहा था ये ठीक नहीं है, तो मैंने इनको पहले से ही अलग कर लिया है, क्योंकि अगर आप फंगस वाले छिलकों का पाउडर बनाएंगे तो फ़ायदे की बजाय आपको नुकसान ही होगा। इनको खुश्क होने में, अच्छी तरह से खुश्क होने में तकरीबन चार से पाँच दिन लग जाते हैं। अगर सर्दी में खुश्क करें तो ज़ाहिर है थोड़ी सी ठंड होती है, धूप भी थोड़ी सी ठंडी होती है, तो ज़्यादा दिन लगते हैं। अगर गर्मियों में आप इनको ड्राई करते हैं तो दो से तीन दिन में ही अच्छी तरह से ड्राई हो जाते हैं। लेकिन ज़ाहिर है संतरे, किन्नू या Orange आते ही सर्दियों में हैं, तो इसका जो छिलका है वो भी हमने सर्दियों में ही खुश्क करना होता है। बस इनको फंगस से बचाने के लिए आपने कोशिश करनी है कि दिन में एक बार इनकी साइड चेंज कर लें। अगर आपको इनकी साइड चेंज करना रोज़ रोज़ मुश्किल लगता है तो फिर आपने इनको ऐसी जगह पे रखना है, किसी ऐसी जाली पे रखना है जहाँ इन्हें ऊपर नीचे अच्छी तरह से हवा लग सके, ठीक है। बस इसी तरह से चार से पाँच दिन लगेंगे और किन्नू के ये जो छिलके हैं ये बहुत अच्छी तरह से ड्राई हो जाएंगे। अगर आपने इनके छिलकों को ड्राई करने का प्रोसेस थोड़ा सा शॉर्ट करना है तो एक और तरीका भी है, उसमें इसके छिलकों का जो वाइट पार्ट है उसको हम अलग कर लेंगे और जो इसके ऊपर जेस्ट होती है सिर्फ उसी को रहने देंगे। इस तरह से ये जल्दी ड्राई भी हो जाएंगे और आप इसे अपने खानों में भी इस्तेमाल कर सकेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका वाइट पार्ट जितना हो सकता है मैंने उतारने की कोशिश की है, थोड़ा बहुत जो रह गया है वो मैं बाद में उतार लूँगी। अब इन छिलकों को हम पतले पीसीस में काट लेंगे और इनको धूप में या छाँव में अच्छी तरह से फैला के ड्राई कर लेंगे। इस तरह से ड्राई करने में आपको सर्दी में दो दिन लगेंगे और गर्मियों में तो ये एक दिन में ही ड्राई हो जाते हैं। अब इसको आप अपनी स्किन पे और अपने बालों पे तो अप्लाई कर ही सकते हैं, लेकिन जहाँ पे आपको ऑरेंज एसेंस की ज़रूरत है आपने इसको अच्छी तरह से धोना है।
इसको चार से पाँच मिनट के लिए भिगोना है और इसके पानी का एक छोटा चम्मच ही आपकी रेसिपी के लिए इनफ होगा। और इसका बेस्ट रिज़ल्ट हासिल करने के लिए आपने कोशिश करनी है कि इसका जो वाइट पार्ट है वो आपने बहुत अच्छी तरह से उतार लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे छिलके बहुत अच्छी तरह से ड्राई हो चुके हैं। इसकी डंडी अगर रह जाती है कहीं तो उसको भी हम रिमूव करते जाएंगे और अगर इसका कोई ख़राब पीस हमें नज़र आता है तो उसको भी अलग कर लेंगे। तो इस तरह से तमाम Orange के जो छिलके हैं हाथ की मदद से ही उसको छोटे छोटे पीसीज में हम तोड़ लेंगे और उसके बाद अपने ग्राइंडर जार में डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब ग्राइंड करते हुए आपने एहतियात करनी है कि आपने जार को बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। आप देख सकते हैं इस वक्त ये मुश्किल से चल रही है, तो इसका मसला यही था क्योंकि मैंने इसको ओवरलोड कर लिया था तो ये छिलकों को अच्छी तरह से ग्राइंड नहीं कर पा रही थी। उसके बाद मैंने इसमें से थोड़े से छिलके निकाले और पल्स वाले बटन पे इसको स्टार्ट किया। स्टार्ट में हमने इसको चार से पाँच मरतबा पल्स वाले बटन पे ही स्टार्ट करना है। जब ये अच्छी तरह से ग्राइंडिंग शुरू कर देगी तब आप अपनी मर्ज़ी से इसको फास्ट या स्लो वाली स्पीड वाले बटन पे रख के अच्छी तरह से ग्राइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपकी मशीन जितना अच्छा काम करेगी उतना ही इसका फ़ाइन पाउडर बनेगा। यहाँ पे आपको इसके मोटे मोटे पीसेस भी नज़र आ रहे होंगे, तो इसमें परेशानी की ऐसी कोई बात नहीं है क्योंकि हमने इसको अभी छानना है। छानने के बाद जो इसका फ़ाइन पाउडर होगा उसे हम अलग कर लेंगे और छलनी के ऊपर जो इसके पीसेस रह जाएंगे उसको हम अलग कर लेंगे। आप भी सोच रहे होंगे कि मशीन का इतना लंबा प्रोसेस बताने की क्या ज़रूरत है। असल में होता क्या है, जब हम कोई भी नई चीज़ ट्राई करते हैं और वो स्टार्ट में सही नहीं बन रही होती है तो हम डिसहार्ट हो जाते हैं और सोचते हैं ये तो तरीका ही गलत है। तो ऐसी बात नहीं है, थोड़ी सी कोशिश से हर चीज़ को आप परफेक्ट बना सकते हैं। तो मशीन अगर चल नहीं रही है तो आपने उसमें से थोड़े से छिलके निकाल के उसको ट्राई करना है। ऐसा ना हो कि सारे छिलके उठा के आप गुस्से में गार्बेज ही कर दें। तो ये जो मोटे पीसीज हैं आप इनको दोबारा भी ग्राइंड कर सकते हैं। अगर आप इनको दोबारा ग्राइंड नहीं करना चाहते हैं तो आप इनको स्क्रब के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो फाइन पाउडर है आप इसको फेस पैक में यूज़ कर सकते हैं। अगर एक कप आप बेसन लेते हैं उसमें आपने वन फोर्थ कप ये वाला पाउडर ऐड करना है और एक चम्मच हल्दी लेनी है। बस इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिक्स करके अपने वॉशरूम में एक बोतल इसकी भर के रख लेनी है और इसी से आपने अपना फेस धोना है। इसका एक चम्मच अपनी हथेली पे रखें, थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करें और फिंगर्स की मदद से हल्का हल्का सा चेहरे पे मसाज करते हुए चेहरे को अच्छी तरह से धो लें। कोशिश करें कि जब भी आप चम्मच इस्तेमाल करें वो मुकम्मल तौर पे खुश्क होना चाहिए और जिस बॉक्स में भी आप इसको स्टोर करना चाहते हैं वो एयर टाइट होना चाहिए और मुकम्मल तौर पे खुश्क होना चाहिए, ठीक है। अगर आप अपने बालों को शाइनी बनाना चाहते हैं, हेल्दी बनाना चाहते हैं तो हफ्ते में एक बार इसे दही में ऐड करके इस्तेमाल करें। वन फोर्थ कप अगर आप दही का लेते हैं तो एक चम्मच आपने इसका ऐड करना है दही में। चंद कतरे आप नींबू के भी उसमें ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा सरसों का या कोकोनट ऑयल उसमें मिक्स करें और अपने बालों पे आधे घंटे के लिए इसे अप्लाई रहने दें। अगर आप इसे अपने फेस पैक्स में या अपने फेस मास्क में यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे कि चंद ही अरसे में आपकी स्किन टोन जो है वो लाइटर होना शुरू हो जाएगी। वैसे तो अल्लाह ने आपको जो भी स्किन टोन दिया है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, रंगत गोरी हो, काली हो या सांवली हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हर रंगत में, हर इंसान में अल्लाह ने अपनी ही कशिश रखी है। बस ये कोशिश करनी चाहिए कि आपने अपनी स्किन को बहुत नीट एंड क्लीन रखना है। ये ऑरेंज पाउडर आपकी स्किन के लिए एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करेगा। विटामिन सी से तो ये भरपूर है ही। अगर आप इसमें एक कैप्सूल विटामिन ई का ऐड करके इसे अपनी स्किन पे अप्लाई करते हैं तो इससे आपकी स्किन टोन ब्राइटर और शाइनी हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपने ख्याल रखना है, इसे आपने डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है फेस पे। इसे आपने बेसन में या चावल के आटे में ऐड करके फिर अप्लाई करना है, ठीक है। अगर आप कुकिंग recipes के अलावा इस तरह की recipes देखना चाहते हैं तो आपने कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना है और ये भी ज़रूर बताना है कि आप कहाँ से और किस सिटी से मेरी वीडियो वॉच कर रहे हैं। मुझे बहुत खुशी होगी। अल्लाह आप सबका दस्तरखान सजाए रखे और हम सबको सेहत और ईमान का रिज़्क़ अता फ़रमाए। अल्लाह हम सब के रिज़्क़ में कसरत, बरकत और आसानी अता फ़रमाए।
रुके रुके सुने, जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, अच्छी लगी तो शेयर कर दें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। जज़ाकल्लाह।
मेरी नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।